तो दोस्तों टोयोटा ने एक नई एसयूवी लॉन्च की है क्रेटा और सेल्टोस के कंपैरिजन में, जिसका नाम है अर्बन क्रूज़र हाई राइडर। काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन है, काफ़ी बढ़िया लग रही है और फॉरेन मार्केट में तो ये ऑलरेडी मिल रही थी, अब इंडियन मार्केट में काफ़ी टाइम से वेट थी तो इंडियन मार्केट में भी ये लॉन्च हो चुकी है। अब मारुति भी इसे लॉन्च करेगी, मारुति विटारा नाम से। तो अब बात करते हैं कि इसमें आपको कलर और कौन से अवेलेबल हैं। कलर आपको दो तरह से इसके कलर और कोड अवेलेबल होंगे। अगर आप इसकी वेबसाइट पे जाएंगे तो अगर आप डायरेक्ट कलर्स देखेंगे फ्रंट पेज पे तो वो कलर अलग हैं। अगर आप इसकी 360 व्यू पे जाएंगे तो वो कलर कोड अलग हैं। तो मैं आपको दोनों कलर कोड बता देता हूँ और ये भी बताऊंगा कि कौन सा कलर आपको बाय करना चाहिए, कौन सा कलर लाइफ टाइम है, रीसेल वैल्यू किसकी बढ़िया है। तो अगर आप वीडियो पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल दबाइए और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए। तो दोस्तों इसमें सबसे पहला और सबसे बढ़िया कलर जो मुझे लगा है वो है पर्ल ब्लैक। इसे मिडनाइट ब्लैक भी कहा जाता है और ये दोनों कोड अवेलेबल हैं वेबसाइट पे। पर्ल ब्लैक में ये गाड़ी काफ़ी अच्छी लग रही है, काफ़ी बढ़िया लग रही है। अगर आप प्रैक्टिकली इंडिया के हिसाब से सोचें कि मुझे ब्लैक कलर बाय करना चाहिए या नहीं, तो इंडिया के हिसाब से गाड़ी साफ़ रेगुलर नहीं करते तो ये गाड़ी गंदी भी बहुत जल्दी होगी, ये कलर बहुत जल्दी गंदा होगा। तो ये कलर बहुत ज़्यादा मेंटेनेंस मांगता है। तो अगर आप ब्लैक कलर के शौकीन हैं तो बे ब्लैक कलर बाय कर सकते हैं, लेकिन रीसेल वैल्यू बहुत कम मिलती है ब्लैक कलर की। अगला कलर है केव ब्लैक। दोस्तों नाम इसका केव ब्लैक है, लेकिन ये कलर है कॉपर। डार्क शेड में अगर आप जाएंगे डार्क में तो ये ब्लैक की शेड देगा, इसलिए इसका नाम केव ब्लैक रखा गया है, लेकिन ये कॉपर कलर है। ये कलर आजकल कंपनीज बहुत ज़्यादा लॉन्च कर रही हैं क्योंकि ये कलर एक नया कलर है, इसके ऊपर धूल मिट्टी का पता नहीं चलता, मेंटेनेंस वगैरह कम है इस कलर की, और इनिशिएटर बायर जो हैं कुछ अलग लेना चाहते हैं वो इस कलर की तरफ ज़रूर जाते हैं। तो अगर आप कुछ नया बाय करना चाहते हैं, कोई नया कलर बाय करना चाहते हैं तो इस कलर की तरफ जा सकते हैं। अगला कलर है मेटेलिक ग्रे। इसे गेमिंग ग्रे भी कहा जाता है। ये एक डार्क ग्रे कलर है। अगर आप ब्लैक कलर नहीं बाय करना चाहते, चाहते हैं कि ब्लैक की फैमिली का डार्क कलर बाय करना चाहते हैं तो मेटेलिक ग्रे की तरफ जा सकते हैं। ये कलर अभी ब्लैक से थोड़ा बढ़िया है, इस कलर की मेंटेनेंस थोड़ी कम है, धूल मिट्टी का पता नहीं चलता, स्क्रैचेस भी नहीं पता चलते और इसकी रीसेल भी अच्छी मिल जाती है। इससे अगला कलर है पर्ल वाइट। इसे कैफ़े वाइट भी कहा जाता है। तो कैफ़े वाइट में ये गाड़ी बहुत ही बढ़िया लग रही है, खास करके इसका जो फ्रंट ग्रिल है वो ब्लैक कलर की है, फ्रंट का जो एयर डैम है वो ब्लैक कलर का है, उसकी वजह से ये गाड़ी काफ़ी अच्छी लग रही है पर्ल वाइट में। तो वाइट कलर की तरफ जा सकते हैं। एक तो वाइट कलर आपको रीसेल वैल्यू अच्छी मिलती है मेंटेनेंस बहुत कम मिलती है और सालों साल सेम कलर रहता है। टोयोटा की गाड़ी वाइट कलर में बाय करना मतलब कि सोने पे सुहागा है, काफ़ी अच्छा रहता है। टोयोटा के वाइट कलर काफ़ी अच्छे रहते हैं, ख़राब नहीं होते या फिर डल नहीं होते, फेड नहीं होते, येलोइश नहीं होते। अगला कलर है मेटेलिक सिल्वर या फिर एंटाइसिंग सिल्वर भी इसे कहा जा सकता है। तो ये सिल्वर कलर है जो कि एसयूवीज़ में काफ़ी बिकता है, सेडान कार्स में काफ़ी बिकता है, तो आप इसकी तरफ जा सकते हैं। ये भी कलर मेंटेनेंस कम मांगता है, इसके अलावा धूल मिट्टी का पता नहीं चलता, तो रीसेल वैल्यू भी ठीक ठाक मिल जाती है इस कलर की। इससे अगला कलर है पर्ल रेड या फिर स्पोर्टिंग रेड। रेड कलर में बड़ी एसयूवी इंडिया में आपको बहुत रेयर देखने को मिलेगी, लेकिन ये एसयूवी जिसका इसका डिज़ाइन इतना बढ़िया है कि ये रेड कलर में भी बहुत बढ़िया लग रही है। तो ये रेड कलर में बहुत कम बिकेगी, मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा सेल होगी रेड कलर में। और रेड कलर की रीसेल वैल्यू की वजह से रीसेल वैल्यू कम मिलती है, मेंटेनेंस बहुत ज़्यादा मांगता है ये कलर। अगला कलर है स्पीडी ब्लू। स्पीडी ब्लू भी आपने लॉन्च इवेंट पे देखा होगा कि कैसा कलर लग रहा है, जैसा कि टाटा नेक्सन का कलर है सेम वैसा ही कलर है, और ये कलर भी थोड़ा कम बिकता है। हालांकि ये डार्क कलर होता तो काफ़ी बिक जाता, अगर नेक्सा ब्लू जैसा कलर होता तो शायद बढ़िया बिकता और शायद लोग पसंद भी करते। इस एसयूवी में नेक्सा ब्लू वगैरह कलर बहुत बढ़िया लगता है। लेकिन बात करते हैं स्पीडी ब्लू की, तो स्पीडी ब्लू लोग कम पसंद करते हैं। ये कलर सिर्फ डेमो कार्स के लिए ही बनाया गया है। तो दोस्तों ये सारे कलर थे जो कि अर्बन क्रूज़र हाई राइडर में अवेलेबल हैं। तो आपको कौन सा कलर पसंद आया है कमेंट में ज़रूर लिखिए। मुझे ब्लैक कलर और वाइट कलर बहुत ज़्यादा पसंद आया है। तो मिलते हैं नई वीडियो में। Thank you, thank you so much.